पूजेती पूजा करता है या पूजा करती है बुद्ध से पूजेती बुद्ध के लिए या बुद्ध की पूजा करता है या करती है जो पूजा का अर्थ है पाली में वो बहुत कमाल का है तो कि ये पाली का सब्ध है पूजेती बाद में ये पूजा बना पूजनिये आपने बहुत देखे होंगे कि माता पिता पूजनिये है या गुरुवर जो गुरुओं में स्रेष्ट है यानि बुद्ध वो पूजनिये है या कोई बड़े हैं वो पूजनिये है या कोई टीचर हैं, मंक हैं, भिकु हैं, भिकुणी हैं वो पूजनिये है, पूजनिये का मतलब पाली के अंदर पूजने है, पूजने का मतलब पूजा के लिये या पूजा के लायक, इसका मतलब ऐसा होता है, तो पूजा का जो मतलब आज के समय में बताया जाता है, और जो प्रैक्टिस में आता है, और जो लोगों की समझ में आत करके ुओ दिया गुमाकर या मौंबति गुमाकर या धाथ जोड़कर या वहां दो चार बातें तिसन्य पंशिल कहके और तीन चार बार नीचे जुक कर गरदन गो जुका के और कहते हैं पूजा हो गई और हमने पूजा कर ली बेसिकली ये पाली में पुराने समय में पूजा का मतलब नहीं है पूजेती का मतलब नहीं है पूजनिय नहीं है जो पू का सब्द है पू का मतलब है पावचन इसको पावन वचन भी बोल सकते हैं क्योंकि पावन बाद में बना है पावन का मतलब पवित्र बाद में बना है पावचन है पावचन का मतलब होता है बुद्ध के वचन बुद्ध की बात और जन जो सब्दे इसमें वो है जानाती या जानन जानन का मतलब है पहचानता है जानता है समझता है तो इसका मतलब हो गया कि बुद्ध के वचनों को जानता है समझता है इस पूरे पूजेती का मतलब पूजा का मतलब यहां सौट फॉर्म में आता है तो अब पूजा जो होती है वो सिर्फ बुद्ध के वचन की ही होती है यानि जो पूर है वो आवचन होगे बुद्ध के वचन होगे और जन का मतलब जानन होगया, जानना होगया, समझना होगया, देखना होगया तो बुद्ध के वचन के लिए ही ये बात आई है ये तो बात क्लियर हो गई पाली से तो आपने उसको करना कैसे है जानना कैसे है अगर आप पूरे परिवार के साथ बैठे हैं और बैठ के त्रीशन पंच्छील गा रहे हैं और उसको लेमे बोल रहे हैं या कोई और आगे वंदना कर रहे हैं या कोई बुद्धत का वच्छन आप याद कर रहे हैं या का रहे हैं तो वो पूरे परिवार को इतना लाभ देगा कि उसे सुनके जो छोटे बच्चे है वो कंठस्त कर लेंगे जो जीरों से लेके और दस साल के बच्चे हैं क्योंकि जीरों से पांस साल के बच्चों के लिए तो कोई नियम भगवान बुद्ध ने बताया नहीं वो तो मन से ही बहुत शुद्ध होते हैं बहुत प्योर होते हैं उनका मन बलकुल साफ होता है पांच साल से लेके दस साल के बच्चे का मन थोड़ा सा बदलना स्लो हो जाता है घर का वैवार देखे, पड़ोशियों का वैवार देखे, आसपास देखे तो वो जो पांच सील हैं उनके विरुद में काम करने लगता है जैसे स्कूल से किसी का रबल चुरा के ले आया, या वैसे ही उठा के ले आया या कोई बात डरकी वैसे जूट बोल दी, या कुछ काम ऐसे जो आपने उसे मना किया है उसने कर दिये, आपकी बात नहीं मानी, या कहीं कोई छोटा मुटा कीट उसने मार दिया या कहीं कोई ऐसा आचन कर रहा है जो की सीलों के मुताबिक नहीं है या कहीं कोई उसमें अजीब सी कोई बात ऐसी आती है जो सील के वरुद आती है तो इस पाँच से दस साल का बच्चा लगबग करना सुरू कर देता है हम उसको ध्यान नहीं देते तो उस बच्चे को जब आप पूजा करें तो पाँच सील को पढ़ाएं पाँच सील को उसे रटवाएं और पाँच सील का अर्थ उसको उसकी भासा में समझाएं क्योंकि पाली में तो समझ नहीं पाएगा तो आपका अगर बच्चा मराठी है या आपका बच्चा पंजाबी है या गुजराती है या तमिल है या आपका भोजपुरी में गाता है या समस्ता है या जो भी भासा है उडिया है तेलगु है मलियारम है या उर्दू है तो आप उसको उसकी सल्भासा में بتाए कि ये पाँच काम हमें क्यों नहीं करने चाहिएं इन पाँच कामों से करने से क्या नुक्सान होगा अभी से ही समझा देंगे 5 से लेके 10 साल में तो वो पूजा सबसे अच्छी है क्योंगि पूजा का मतलब भाद में सम्मान करना भी है सम्मान का मतलब है सेमान यानि स्वैमान यानि मानना उस बात को मानना जो बुद्ध ने बताई है तो पूजा का मतलब यहां सम्मान भी होता है तो जो आप ओनर देना चाहते हैं तो पार से लेके दसाल के बच्चे के लिए आपने खाली गायन नहीं करना है। आते हैं असील कैसे हमें गलत कामों में आगे ले जाते हैं तो ये काम जब आप कर लेएं तो पांस से लेके दस साल की बच्चे की पूजा हो गई मगर 10 साल से लेके और 20 साल का जो बच्चा है उसका माइंड बहुत तेरी से सोचता है बहुत तेरी से बदलता है बहुत तेरी से वो रिवैल करता है यानि कि विरुद भी करता है उसकी तरकी जो शक्ती है वो बहुत जादा डबलप होनी सुझाती है अगर वो बहुत तिरी से चीजों को समझ के उनके जवाब मानता है अगर आप सही जवाब उसको नहीं दे पाए तो किसी और ने अगर कोई उल्टे जवाब दे दिये तो वो उनको भर लेगा, उनको लोड कर लेगा माहिन में इसलिए उसको आप दिन में एक वार कम से कम 350 सील का अर्थ बताते रहें उसको पाली में भी बताते रहें क्योंकि पाली में ये बहुत चोटा है मगर आप अपनी भासा में बताएंगे तो ये बहुत वाइडर बढ़ा हो जाता है इसको अपनी भासा में बताएं कि सील क्यों जरूरी है उसके विकास के लिए परिवार के विकास के लिए देश के विकास के लिए इसकूल के विकास के लिए और स्वास्थे के लिए समरत देगे लिए शान्ती के लिए अगर 20 साल तक आप उसे बताने में कामयाव होगे तो ये उसकी रोज की पूजा है यानि आपको रोज सुबह रुटती सबसे पहले ये समन कराना है कि ये 5 सील हैं और ये 5 सील ये फायदा देते हैं ये continuous आपने पूजा करनी है और 20 साल से लेके और जब तक आप मरें तब तक आपको सीलों का पलन करने की पूजा 365 दिन और 24 घंटे करनी है क्योंकि आप उस समय दिन दुनिया में बहुत जाता है दुनिया के अंदर बड़ी मारा मारी है मार चारो तरफ है, चारो तरफ वेफचार है चारो तरफ लूट खसोट है आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी करनी पर सकती है जो आपको नहीं करनी है इसलिए आपको 365 दिन और 24 घंटे याद रखना है तब वो सम्रद्धिय आपके परवार में आएगी तो आपकी पूजा 35 दिन और 24 घंटे की है जो आपको लगातार थनी है इसे हिसाब से करेंगे पंच सील को अपनाते हुए, जानते हुए और समझाते हुए तब वो बुद्ध का पूजा होता है मगर अगर आपने मुहम्मती जलाई है आपने फूल जलाई है, आपने फूल रखे है आपने कोई दूपती जलाई है, कोई मूर्ती रखी है कोई पोस्टर रखा है, कोई कलंडर रखा है अपने महापुर्सों का रखा है अपने बावासाब का रखा है अपने माता-पिता का रखा है आपने महाँ कोई फल फुरूट भी रखे हैं या कोई हाथ जोड़के सफेद कपला पेंगे या पीला कपला पेंगे या नीला कपला पेंगे या जैसा भी आप कोई डैस आपने रखी है या आप तीन बार जुकते हैं, या आप वंदरा करते हैं, या आप लेमें, गायन करते हैं, गाते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है, बुराई तब है कि आप सर्फ यही काम करें और पंच सिल्का पालन ना करें, ना ही पंच सिल्क को साधरन सद्धों में बताएं, अब बु क्योंकि पूजा आपने की नहीं, आपने पूजा का आडंबर कर दिया, आपने पूजा का अंद्विस्वास कर दिया, आपने पूजा की माननता बदलती, आपने सम्मान नहीं किया, रेस्पेक्ट नहीं किया, और नहीं किया, क्योंकि बुद्ध के वचन में जो पू है, पू पूजा करें और क्योंकि पूर्ण मार यह साथ तारे को तो आप जब इसकी पूजा करेंगे और पूरा परिवारा बैठेगा तो आप पाली के साथ-साथ अपनी मात्र भासा में जो सब को समझ में आती है पंच सील के अर्थ बताईए और खाली अर्थ बताने तक सीमित ना र त carta है कौण कौण लेकर नहीं आ रहा है थोड़ा मुस्किल है क्योंकि जो आपकी सालों की आदत है जो आपकी वीस-ती साल की आदत है उसको एक साथ बदलना ट्विश्ट करना बड़ा मुस्किल है अगर सुरुवात कीजिए और पूजा कीजिए और पूजा वही कीजिए जो बुद्ध के समय में होती थी जिससे बुद्ध परसन होते थे जिससे भिक्कू परसन होते थे जिससे वातावन परसन होता था जिससे देश परसन होता था जिससे समरद्धी और शांती आपके घर में आते थी खुब दबा के पूजा कीजिए पंच सीलों की पंच सीलों के मास का मतलब है महीना, इसको पूर्ण माई बोलते है, पूर्ण माई बोलते हैं, पूर्ण माई बोलते हैं, या इसको भगवान बुद्ध के जनम की पूर्ण मासी भी बोलते हैं, या भगवान बुद्ध के बोधी ज्यान की प्राप्ति की पूर्ण मासी की रात भी बोलते है और भगवान बुद्ध के निबान प्राप की रात भी बोलते हैं तीनों काम बैसाख पूर्णमा को हुए इसलिए बैसाख पूर्णमा भी बोलते हैं आपको ये जो जानकारी भगवान बुद्ध ने दी और जो आप अभ्यास में लेके आने वाले हैं या लेके आते हैं जो आप इसकी practice करते हैं जिसका आपको लाब होने वाला है या हो रहा है इसकी बहुत-बहुत मंगल कामना है धन्यवाद धामन शरनं गच्चामे संघन शरनं गच्चामे धन्यवाद शरनं गच्चामे धन्यवाद शरनं गच्चामे संघन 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 गच्चामे संघन गच्चामे संघन गच्चामे